Very good morning to all. I am Ravika from SIMT Nakodar. बच्चे, हमने जो आज का टॉपिक करना है financial मैनेजमेंट का, वो करना है फंक्शंस ऑफ financial manager, यानी कि जो फंक्शंस हैं वो किसी भी financial manager के क्या-क्या होते हैं, ठीक है। यानी कि मेन वर्क जो है, जो हमारा financial manager करता है वो क्या है। सबसे पहले उसका एजेंडा क्या होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे ये financial manager होता कौन है और उसके प्राइमरी फंक्शंस जो हैं वो देखिए कौन-कौन से हैं। Investment decision, financial decision, dividend decision और इसके अलावा भी उसके जो हैं और फंक्शंस दिए जाते हैं, ठीक है। अब financial manager जो है वो होता कौन है? <clears throat> Financial manager जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है फाइनेंशियल हेल्थ के लिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, यानी कि वो जो है सारे पैसे का लेन देन जो है ऐसा पर्सन जो कि सारे के सारी मनी के साथ डील करता है कि उसे कैसे मैनेज करना है, कैसे उसे अरेंज करना है और कैसे जो है ऑर्गेनाइजेशन की नीड्स को फुलफिल करना है, ठीक है। ये जो है ये प्रोड्यूस करता है फाइनेंशियल रिपोर्ट, जिसमें जो है डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज़ जो है वो ली जाती है। ये जो है डेवलप करता है स्ट्रैटेजीज या प्लान जो है लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल गोल्स के लिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है। अब हम बात करेंगे सेकंड, इसका प्राइमरी फंक्शन जो था वो क्या था, किसने एक फाइनेंशियल एनालिसिस या प्लानिंग जो है वो करनी है। फाइनेंशियल एनालिसिस जो होता है वो किस काम आता है? फाइनेंशियल एनालिसिस जो है वो हमारे पास कि हमारे पास क्या फाइनेंस कितना है, कैसे है, क्या हम वीक में है, स्ट्रेंथ में है या फिर हम मीडियम में हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है अगर जो हमारे पास रिसोर्सेज कम हैं तो उन्हें हमने कैसे कैसे अरेंज करना है वो बताता है, ठीक है। फिर उसने जो है प्लानिंग करनी है कि हमने जो है इन्वेस्टमेंट कहाँ पे करनी है, किन किन जगहों पे या किन किन कंपनीज में हमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, हमें फाइनेंस कहाँ से मिल सकता है, डिविडेंड हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है या नहीं करना है, ये सारी चीज़ों का ध्यान जो है वो कौन रखता है, हमारा financial manager, या ये जो है फंक्शंस होते हैं हमारे financial manager के, ठीक है। अब फाइनेंशियल एनालिसिस या प्लानिंग, ठीक है, उसकी हम बात करते हैं। इसमें उसने देखना है कि कंपनी जो है वो कितनी प्रॉफिटेबिलिटी में जो है रन कर रही है, ठीक है, उसकी जो है सॉल्वेंसी क्या है, कि क्या उसकी कंडीशन जो है वो अच्छी है, उसमें जो है लिक्विडिटी, यानी कि वो अपने अगर जो कंपनी ख़त्म हो जाती है तो वो कितनी लिक्विड है, लिक्विड का मतलब क्या वो अपने खर्चे जो है वो पूरे कर सकती है, उसके बाद है स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी की वो कितनी जो है स्टेबल है या वो कितनी चीज़ें जो हैं वो कर सकती हैं, ठीक है। ये जो है ये कुछ फंक्शंस हैं या जो हमारे प्लानिंग का पार्ट है या फाइनेंशियल एनालिसिस है, क्योंकि हम देखो एक प्रॉफिटेबिलिटी के बेस पे, एक सॉल्वेंसी के बेस पे, लिक्विडिटी के बेस पे या फिर स्टेबिलिटी के बेस पे जो है किसी भी कंपनी को जज कर सकते हैं, उसकी कंडीशन को जज करते हैं। देखो जितना ज़्यादा प्रॉफिट कंपनी अर्न करेगी उतना ही ज़्यादा उसके चांसेस जो हैं सर्वाइवल के वो बढ़ते हैं। जितनी वो सॉल्वेंसी होगी, ठीक है, सॉल्वेंट होगी, वो जो है उतनी ही अपनी नीड्स को पूरी कर पाएगी। लिक्विडिटी, स्टेबिलिटी, ये जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है, ये जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट जो है वो प्ले करते हैं किसी भी कंपनी की कंडीशन में, ठीक है। अब हम बात करते हैं मेथड्स, कौन कौन से मेथड्स जो हैं हम वो फाइनेंशियल एनालिसिस के लिए ले सकते हैं। देखो हम जो है कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी, लिक्विडिटी, सॉल्वेंसी या स्टेबिलिटी जो है वो किन चीज़ों के ऊपर एनालाइज कर सकते हैं। सबसे पहले उसकी पिछली परफॉर्मेंस देख के, ठीक है। नेक्स्ट जो है उसकी पर, पास्ट परफॉर्मेंस का मतलब होता है कि पिछले सालों में उन्होंने कैसा वर्क किया है, ठीक है, उसको देख के हम कंपनी की जो है जज कर सकते हैं कि उनकी मैनेजमेंट जो है वो अच्छी है या बुरी है, क्या वो एफिशिएंटली वर्क कर रही है या फिर नहीं, ठीक है। ये हम किसको देख के पता कर सकते हैं, उनकी पास्ट परफॉर्मेंस को देख के, ठीक है। और फ्यूचर परफॉर्मेंस का क्या होता है, क्योंकि हमें पता है फ्यूचर जो है वो हमेशा ही अनसर्टेन होता है, ठीक है, यानी कि हमें नहीं पता कि फ्यूचर में क्या-क्या चीज़ें हम लोगों को आएंगी, फ्यूचर में ट्रेंड कैसा होगा, मार्केट की क्या कंडीशंस जो हैं वो हो सकती हैं। जैसे कि आज का टाइम में फॉर एग्जांपल, आज के टाइम में देखो क्या था, कोरोना था, ठीक है, यानी कि किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि कुछ ऐसा टाइम पीरियड भी आएगा जब कंपनी जो है वो लॉकडाउन हो जाएंगी, ठीक है, बंद हो जाएंगी। स्कूल कॉलेजेस किसी ने सोचा था कि कभी बंद हो सकते हैं? नहीं। लेकिन देखो हमारा, हम बात करते हैं ना कि हमारा फ्यूचर जो है वो अनसर्टेन है, क्योंकि हमें ही नहीं पता क्या-क्या प्रॉब्लम्स जो हैं वो हमें देखने को मिल सकती हैं। तो ये जो है ये क्या है, ये एक तरह की प्रॉब्लम्स हैं कि हम फ्यूचर की परफॉर्मेंस का सिर्फ एस्टिमेशन कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में या रियलिटी में वो कैसी होंगी हम इस चीज़ में, इस चीज़ को नहीं जान सकते, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है कंपैरेटिव परफॉर्मेंस। कंपैरेटिव परफॉर्मेंस क्या होती है कि ना हमने इसमें पास्ट का देखना है और ना हमने फ्यूचर का देखना है, हमने अपनी करंट कंपनी को कंपेयर करना है किसी सेकंड कंपनी के साथ या किसी और कंपनी के साथ, और फिर हमने उसमें जज करना है कि क्या वो अपनी परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी दे रही है या फिर वो जो है बाकी कंपनियों से अच्छा कर रही है या बुरा कर रही है, ताकि हम जो है ऐसे मेजर्स टाइमली ले सकें कि जिनके कारण हम जो है अपनी कंपनी के राइट डिसीजन जो है वो राइट टाइम पे अप्लाई करके उसे बचा सकें। ठीक है, तो ये कुछ डिसीजंस थे जो कि हमने करने थे या मेथड्स थे। आज के लिए बचे इतना ही। ठीक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम है आप पूछ सकते हो। Till then thank you class.